हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको हमारे चैनल Pcs Darpan पे। आज का सेशन जो देख रहे हैं दोस्तों, टॉपिक नंबर थ्री लेके आए हैं, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों। इससे पहले हमने टॉपिक वन और टॉपिक टू करा दिया है। यदि आप नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिए दोस्तों, उसमें वन लाइनर जो है वन थाउजेंड प्लस मैंने क्वेश्चन करा दिया है, वो बहुत ही महत्वपूर्ण है किसी भी एग्जाम के लिए। प्लस साठ जो है एमसी की वो भी मैंने करा दिया है, योजनाएँ से भी संबंधित करा दिया, मुख्यमंत्री ये सारे मैंने पहले करा दिया। ठीक है दोस्तों, यदि आप नहीं देखे तो उसे ज़रूर देखिए, बहुत ही हेल्पफुल है सभी एग्जामों के लिए। तो हम लोग टॉपिक थ्री में करने वाले दोस्तों जो है विश्व में जो है हमारे, माफ़ कीजिएगा, विश्व और जो है हमारे भारत में चर्चित व्यक्ति के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं, जो फूल पत्ती वाली क्लास से लोकप्रिय जो है कुमार गौरव द्वारा रचित। देख सकते हैं यहाँ पे करंट अफेयर वार्षिक अंक 2022 का जनवरी से दिसंबर तक का है। तो इस सेशन में हम लोग करने वाले हैं जो चर्चित व्यक्ति हैं उससे करने वाले हैं। ठीक है, तो आइए इस सेशन को हम लोग स्टार्ट करते हैं। सेशन को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नेक्स्ट आने वाला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। और बता दें दोस्तों आपको फ्री ऑफ कॉस्ट जो है इसका पीडीएफ भी हम हमारे जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ पे मैं प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, तो आइए इस सेशन को स्टार्ट किया जाए। तो देख सकते हैं आ चुके हैं हम लोग जो चर्चित व्यक्ति हैं, पहला कौन है, दूसरा कौन है, तीसरा, ऐसे सारे टॉपिक वाइज दिया हुआ है इसमें, तो पता ही है पूरे अच्छे तरीके से डिस्क्राइब किया हुआ है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला है सियोमारा कास्त्रो। ये कौन है दोस्तों? सियोमारा कास्त्रो बता दें आपको कि होंडुरास जो है, होंडुरास की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। ठीक है, इन्होंने शपथ ग्रहण किया। होंडुरास क्या है दोस्त? एक देश है जिसकी पहली महिला जो है राष्ट्रपति बनी है, सियो, सियोमारा कास्त्रो। बताए दोस्तों, समाजवादी नेता होने के नाते उन्होंने देश में जो है मादक पदार्थ की तस्करी के निपटारे और गर्भपात कानून को उदार कराने का वादा किया है इन्होंने। नेक्स्ट है सारा गिल। सारा गिल जो है पाकिस्तान की पहली ट्रांसजेंडर डॉक्टर बनी है, यानी ट्रांसजेंडर समझ सकते हैं दोस्तों। ठीक है, ट्रांसजेंडर जो है वो पहली डॉक्टर बनी है पाकिस्तान की। नेक्स्ट है चलित जो है बोरफुकन की चाल चार सौवीं जयंती मनाई गई है। चलित जो है बोरफुकन की चार सौवीं जयंती मनाई गई है। चौबीस नवंबर 2022 को सत्रहवीं शताब्दी के एक महान और वीर योद्धा जो है कौन है दोस्तों? लचित। लचित बोरफुकन की जो है चार सौवीं जयंती मनाई गई है। लचित जो है इससे पहले प्रधानमंत्री ने सत्रहवीं शताब्दी के अहोम साम्राज्य के जो है सेनापति लचित बोरफुकन की जो है भारत की आत्मनिर्भर सेना सेना की जो है प्रतीक कहा था। लचित जो है बोरफुकन का जन्म 1622 ईस्वी में हुआ है, 24 नवंबर को। उन्होंने जो 1671 में स-, जो है सराई घाट के युद्ध में अपनी सेना का प्रभावी जो है नेतृत्व किया था, जिससे असम पर कब्जा होने का जो है मुगल सेना का प्रयास विफल हो गया था।
नेक्स्ट है हरप्रीत चंडी। हरप्रीत चंडी कौन है दोस्तों? तो ब्रिटिश सेना की जो है बत्तीस वर्षीय भारतीय मूल की सिख सैन्य अधिकारी और जो है फिजियोथेरेपिस्ट हरप्रीत जो है चांडी दक्षिणी ध्रुव की कठिन यात्रा की पूरा करने के वाली पहली अश्वेत महिला बन गई है। पोलर प्रीत के नाम से लोकप्रिय हरप्रीत ने अपनी पूरी सफ़र जो है 700 मील यानी 1127 किलोमीटर की यात्रा की है। क्लाइव लॉयड क्लाइव लॉयड कौन है दोस्तों? 12 जनवरी 2022 को जो है वेस्ट इंडीज क्रिकेट के पूर्व कप्तान क्लाइव लॉयड की क्रिकेट जगत में उनकी सेवाओं के जो है Duke of Cambridge Prince William ने जो है विंडसर कौशल ने नाइटहुड की उपाधि से नवाजा है। नाइटहुड से सम्मानित व्यक्ति अपने नाम के आगे जो है मिस्टर की जगह जो है सर लगा सकते हैं। जानवी डोंगती जानवी डोंगती देखिए दोस्तों, आंध्र प्रदेश की जो है 19 वर्षीय जानवी डोंगती ने जो है अलबामा के जो है कैनेडी स्पेस सेंटर के नासा का अंतर्राष्ट्रीय जो है युवा और अंतरिक्ष कार्यक्रम जो है आस्प्स का पूरा किया है। यह लक्ष्य जो है हासिल करने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं। नेक्स्ट है प्रताप सिंह राणे। गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता जो है प्रताप सिंह राणे का राज्य मंत्री परिषद के आजीवन कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया गया है। उन्हें दर्जा गोवा सरकार द्वारा उनके राज्य के विधायक के रूप में जो है पचास वर्ष से अधिक सेवा का सम्मान दिया गया है। वह गोवा राज्य मंत्रिपरिषद के आजीवन कैबिनेट मंत्री का प्राप्त करने वाले पहले विधायक हैं। इसके साथ ही वह गोवा गोवा विधानसभा में ग्यारह बार विधायक के रूप में चुने जा चुके हैं। राणे का जो है गोवा में सबसे लंबा समय सोलह वर्ष तक मुख्यमंत्री रहे थे, रहे हैं। माया एंजेलो माया एंजेलो कौन है? माया एंजेलो जो है अमेरिकी सिक्के पर दिखाई देने वाली पहली अश्वेत महिला बनी है। सिक्के के एक तरफ़ माया और दूसरी तरफ़ अमेरिका के राष्ट्रपति जॉर्ज वाशिंगटन है। सिक्के में माया को बाज के साथ दिखाया गया है। उनकी पहली आत्मकथा I know that I know the caged bird जो है सिंग्स को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे पहुंचान पहुंचान जो है मिली है। प्राजक्ता कोली प्राजक्ता कोली कौन है दोस्तों? संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम जो है यूएनडीपी ने जो है जानी मानी कंटेंट निर्माता और अभिनेत्री प्राजक्ता कोली की पहली युवा जो है जलवायु चैंपियन चुना गया है। यूथ जलवायु चैंपियन के रूप में कोली की, कोली को जो है जलवायु परिवर्तन, ग्लोबल वार्मिंग और जैव विविधता के नुकसान के प्रतिकूल प्रभावों के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए युवाओं के साथ जो है वार्तालाप करने की जिम्मेवारी सौंपी गई है। जारा जो है जारा रदरफोर्ड जारा रदरफोर्ड कौन है? 19 वर्षीय Belgium British pilot Zara Rutherford ने अकेले विमान उड़ाकर विश्व का चक्कर लगाने वाली पहली और सबसे कम उम्र महिला बन गई है। गिनीज वर्ल्ड जो है, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बुक में इनका नाम दर्ज किया गया है। क्या नाम है? Zara Rutherford.
19 वर्षीय जारा रदरफोर्ड विश्व की सबसे तेज अल्ट्रासाउंड शार्क विमान को जो है 18 अगस्त 2021 को प्रस्थान के बाद जो है 155 दिन की यात्रा के दौरान बावन देशों और बावन हजार किलोमीटर की उड़ान पूर्ण किया है। शिवांगी सिंह, शिवांगी सिंह के बारे में जानते हैं दोस्तों। गणतंत्र दिवस के अवसर पर परेड में जो है वायुसेना की झांकी निकाली गई, जिसमें देश की पहली महिला राफेल लड़ाकू विमान पायलट शिवांगी सिंह ने भी हिस्सा लिया। शिवांगी वायुसेना की झांकी के हिस्सा बनने वाली दूसरी महिला लड़ाकू विमान पायलट बनी है। पिछले वर्ष फ्लाइट जो है लेफ्टिनेंट भावना कंठ जो है वायुसेना की झांकी के हिस्सा बनने वाली देश की पहली महिला लड़ाकू पायलट बनी थी। नेक्स्ट है रमेश बाबू जो है प्रज्ञानंद। रमेश बाबू प्रज्ञानंद जो है भारत के सोलहवें जो है ग्रैंड मास्टर रमेश बाबू प्रज्ञानंद ने जो है एयर थिंग्स मास्टर्स ऑनलाइन जो है रैपिड शतरंज टूर्नामेंट के आठवें दौर में नॉर्वे के विश्व चैंपियन और number one player Magnus Carlsen को हरा दिए हैं। यह टूर्नामेंट जो है 1.6 बिलियन अमेरिकन डॉलर के जो है मेट जो है मेल्ट वाटर चैंपियंस शतरंज के शतरंज टूर के तहत जो है होने वाले नौ आयोजनों से पहल से पहला है। प्रज्ञानंद ने जो है Chessable masters online rapid champions जो है शतरंज प्रतियोगिता के पांचवें जो है दौर में कार्लसन को भी फिर से हराया है। जिया राय, यह जिया राय कौन है दोस्तों? तो 22 मार्च 20 मार्च 2022 को जो है ऑटिज्म से पीड़ित कौन दोस्तों? ऑटिज्म से पीड़ित पैरा जो है स्विमर जिया राय ने जो है पाक जल डमरू मध्य अट्ठाईस दशमलव पाँच किलोमीटर की दूरी तेरह घंटा दस मिनट में तय कर भारत श्रीलंका के फ्रेंडशिप कप जीता है। 2004 में बुला चौधरी जो दोस्तों भूला चौधरी ने बनाया था तेरह घंटा बावन मिनट में विश्व रिकॉर्ड तोड़ दिया। जिया राय पाक जलडमरूमध्य तैर कर पार करने वाले विश्व की सबसे कम उम्र और तेज महिला जो है सबसे तेज महिला तैराकी बन गई हैं। ग्लोबल पीस के जो है एम्बेसडर 2022, ग्लोबल पीस एम्बेसडर 2022 देखिए सीरियल उद्यमी बबीता सिंह को जो है नई दिल्ली में एशिया अफ्रीकी जो है कंसोर्टियम के सहयोग से आयोजित इंडिया इंटरनेशनल कॉन्क्लेव 2022 में जो शिक्षा, खेल, कला, संस्कृति और जो है कूटनीति के माध्यम से शांति को बढ़ावा देने के लिए उनके काम के लिए वर्ष ग्लोबल पीस एम्बेसडर 2022 से नामित किया गया है। कामी रीता शेरपा, कामी रीता शेरपा दोस्तों नेपाल की पर्वतरोही कामी रीता शेरपा ने विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने वाली एक नए कीर्तिमान बनाया है। रीता कामी रीता ने 26वीं बार माउंट एवरेस्ट पर फतह कर नया विश्व रिकॉर्ड बनाने का सफलता हासिल की है।
प्रियंका मोहिते। पाँच मई 2022 को महाराष्ट्र के जो है सतारा की प्रियंका मोहिते कंचनजंगा पर्वत की चढ़ाई करने के बाद जो है 8000 मीटर से अधिक ऊंचाई पाँच चोटियों को फतह करने वाली भारत की पहली महिला बन गई हैं। कंचनजंगा भारत की जो है सिक्किम राज्य में स्थित है। माउंट एवरेस्ट और के टू के बाद जो है सबसे ऊँची चोटी है। माउंट एवरेस्ट और के टू के बाद सबसे ऊँची चोटी है ये कंचनजंगा। ऊंचाई कितनी है? आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर है, यानी अट्ठाईस हज़ार एक सौ उनसठ, उनहत्तर फीट है। रिदम जो है ममानिया, रिदम ममानिया के बारे में देखते हैं। महाराष्ट्र के 10 वर्ष के जो है Rhythm Mamania Everest base camp फतह करने वाली सबसे कम उम्र की भारतीय पर्वतारोही बन गई हैं। बेस कैंप पर चढ़ने के लिए युवा भारतीय पर्वतारोही के साथ शामिल हुई थी। पीटी उषा, इलैयाराजा, वीरेंद्र हेगड़े और जो है बी विजयेंद्र गारू को जो है दोस्तों क्या किया गया है देखिए। 6 जुलाई 2022 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने पूर्व एथलेटिक पीटी उषा इन, इन सभी को जो है दोस्तों क्या किए हैं, भारतीय पटकथा लेखक और फ़िल्म निर्देशक जो है बी विजेंद्र प्रसाद राज्यसभा के लिए मनोनीत किया गया। इन सभी को जो है दोस्तों, इन चारों को जो है राष्ट्रपति ने राज्यसभा के लिए मनोनीत किया है। केरल के स्टार एथलेटिक्स उड़न पड़ी के नाम से मशहूर पीटी उषा को उन्नीस सौ चौरासी में ओलंपिक फाइनल में पहुँचने वाली जो है भारत की पहली महिला एथलीट बनी थी। संगीत ज्ञानी के नाम से मशहूर जो है इलैयाराजा ने सात हज़ार से भी ज़्यादा गाने की रचना करने के साथ बीस हज़ार से ज़्यादा म्यूजिकल कंटेंट्स में हिस्सा रह चुके हैं। दक्षिण सिनेमा से लेकर बॉलीवुड तक जो है वी विजयेंद्र गारू ने जो कई फ़िल्मों का पटकथा लेखन किया है और Baahubali R R Baahubali R R R और बजरंगी भाईजान जैसे ये फ़िल्मों का किए हैं। डॉक्टर वीरेंद्र हेगड़े कर्नाटक के धर्मशाला मंदिर में धर्म जो है धर्माधिकारी और उन्हें जो अपने सामाजिक कार्यों के लिए जाना जाता है। कमल हासन, कमल हासन के बारे में देखते हैं तो जुलाई 2022 में साउथ के सुपरस्टार कमल हासन को जो है संयुक्त अरब अमीरात द्वारा प्रतिष्ठित गोल्डन जो है वीज़ा दिया गया है उनको। कमल हासन से जो पहले अभिनेता कौन कौन है? नासिर, ममूटी, मोहनलाल और कौन है? टोविनो थॉमस, पार्थिपन, अमला पॉल और शाहरुख खान को भी इसे प्राप्त किया जा चुका है गोल्डन वीजा से। यूएई गोल्डन वीजा एक दीर्घकालिक निवास वीजा प्रणाली है जिसके अवधि पाँच वर्ष से दस वर्ष तक होती है। यूएई ने गोल्डन वीजा की पहली बार पहली बार जो है इक्कीस मई 2019 को लॉन्च किया था। नेक्स्ट है लेटन हैविट। लेटन हैविट क्या है दोस्तों? ऑस्ट्रेलिया के पूर्व दिग्गज जो है टेनिस खिलाड़ी जो है लेटन हेविट को जो अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ़ फेम से सम्मानित किया गया है। हेविट को जो 2021 में हॉल ऑफ़ फेम से सम्मानित किया गया, लेकिन तब कोविड 19 के कारण जो है यात्रा पाबंदियाँ चलते थे, इसी कार्यक्रम में हिस्सा नहीं ले पाए थे। सुनील गावस्कर क्यों हाईलाइट में रहे दोस्तों? देखिए तो इंग्लैंड के जो है लिस्टर क्रिकेट ग्राउंड के नाम जो है भारतीय, भारत के महान क्रिकेट, क्रिकेटर जो है सुनील गावस्कर के नाम पे रख दिया गया है। इंग्लैंड के जो है लिसेस्टर जो है, लिसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड का नाम क्या रहेगा दोस्तों? सुनील गावस्कर नाम रखा गया। लिसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड स्वामित्व तो Bharat sports and cricket club के पास है। यह पहली बार जब इंग्लैंड के किसी क्रिकेट स्टेडियम का नाम जो है भारतीय क्रिकेट के नाम पर, क्रिकेटर के नाम पर रखा गया है। दरअसल इस दौरान इस मैदान के नाम को बदलने का मुहिम जो है इंग्लैंड के सांसद कीथ वाज ने शुरू की थी। इससे पहले जो है कैथटिक जो है कैथकी और तंजानिया के जो है जांसीबार में भी गावस्कर के नाम पर स्टेडियम का नाम रखा जा चुका है। नेक्स्ट है मैक रदरफोर्ड। मैक रदरफोर्ड कौन है दोस्तों? ब्रिटिश जो है बेल्जियम के सत्रह वर्षीय मैक रदरफोर्ड विश्व के अकेले उड़ान भरने वाली सबसे कम उम्र की व्यक्ति बन गए हैं। रदरफोर्ड ने जो वर्ष वर्ष जो है, इस वर्ष जो है तेईस मार्च को जो है सोफिया यानी बुल्गारिया से उड़ान भरी थी। पाँच महाद्वीपों के मतलब बावन देशों के ऊपर से होकर दो सौ दो सौ पचास घंटे की उड़ान भरने के दौरान दो बार जो है भूमध्य रेखा को पार करने के साथ ही उनकी इस उपलब्धि को गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में दर्ज किया गया है। मैक रदरफोर्ड का। मैक रदरफोर्ड की बड़ी बहन जो है जारा 19 वर्ष की है और उन्होंने जनवरी 2022 में पूरे वर्ल्ड में उड़ान भरने के साथ ही सबसे कम उम्र के ऐसे करने वाली पहली महिला बन गई हैं। लिंथोई जो है चनबम। लिंथोई चनबम जो है दोस्तों भारत की जूडो खिलाड़ी लिंथोई चनबम जो है कैथ कैडेट विश्व चैंपियनशिप 2022 में स्वर्ण पदक जीती हैं। उन्होंने जो है साराजेवा में चल रही प्रतियोगिता में महिला के संतावन के जी जो है भार वर्ग में ब्राज़ील के जो है बिनाका रेइस को हराकर स्वर्ण पदक अपने नाम किया है। अमलान बोहरगेन देखिए दोस्तों, अमलान बोरगोहेन बता दें रायबरेली के अखिल भारतीय जो है इंटर रेलवे एथलेटिक्स चैंपियन में भारत के 24 वर्षीय धावक जो है अमलान बोरगोहेन जो है 100 मीटर की दूरी में जो है छः वर्ष पुराने नेशनल रिकॉर्ड ध्वस्त कर नए रिकॉर्ड बनाए हैं, भारतीय रिकॉर्ड। स्प्रिंटर जो है अमाल बोरगोहेन जो है दस दशमलव टू फाइव सेकेंड में जो है सौ मीटर के दौड़ भारत के सबसे तेज धावक बन गए हैं। इससे पहले दोस्तों दस पॉइंट टू सिक्स सेकेंड में किए थे 2016 में, इस बार किए हैं दस दशमलव टू फाइव सेकेंड में। सुरेश रैना सितंबर 2022 में पूर्व जो है भारतीय बल्लेबाज सुरेश रैना क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की, जिससे वह विदेशों में होने वाली टी ट्वेंटी लीग में खेलने के लिए योग्य हो गए हैं। बता दें इस पैंतीस वर्षीय खिलाड़ी के जो है 15 अगस्त 2022 को महेंद्र सिंह धोनी के संन्यास लेने की घोषणा के बाद जो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट को अलविदा कह दिया था। रोजर फेडरर। रोजर फेडरर दोस्तों सितंबर 2022 को जो है स्विट्जरलैंड के रोजर फेडरर ने टेनिस से संन्यास ले लिया। 20 बार के ग्रैंड स्लैम चैंपियन इस वर्ष लंदन में जो है लोवर कप के बाद संन्यास लेंगे। उन्होंने आठ विंबलडन चैंपियन और छः ऑस्ट्रेलियन ओपन और पाँच गो यूएई फ्रेंच ओपन एक जीते हुए हैं। इतने सारे इन्होंने खिताब जीता हुआ है। रोजर फेडरर को ओलंपिक खेलों में दो पदक भी जीते हैं, जिनमें से जो है बीजिंग 2008 में युगल ओलंपिक स्वर्ण और लंदन 2012 में एकल के रजत पदक हासिल किए। 24 वर्ष में जो है दोस्तों 1500 से अधिक मैच उन्होंने खेला है। सेरेना विलियम्स, ये बता दें अमेरिकी टेनिस प्लेयर हैं जो 23 बार जो है grand slam champion Serena Williams ने संन्यास ले लिया है, जीता है इन्होंने। सेरेना विलियम्स इस वर्ष के यूएई ओपन के बाद जो है टेनिस को अलविदा कह देंगी। देख सकते हैं यहाँ पे श्रेणी और उनके विजेता वर्ष। ऑस्ट्रेलिया ओपन कितनी बार जीती हुई हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात बार जीती हुई हैं ऑस्ट्रेलियन ओपन। फ्रेंच ओपन तीन बार और विंबलडन ओपन एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात बार जीती हुई और यूएस ओपन एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः बार जीती हुई हैं यूएस ओपन। एलिव्स जो है हजारिका, एलिव्स हजारिका क्या है? असम के जो है एलिव्स अली हजारिका नॉर्थ चैनल को पार करने वाली पूर्वोत्तर क्षेत्र की पहले जो है तैराक बन गए हैं। नॉर्थ चैनल उत्तरी आयरलैंड और दक्षिणी जो है पश्चिमी स्कॉटलैंड के बीच जल क्षेत्र है। एल्विस जो है, एल्विस और उनके टीम इस जल क्षेत्र को पार करने में 14 घंटा 38 मिनट का समय लिया है। इस दौरान एल्विस नॉर्थ चैनल को पार करने वाले सबसे कम, सबसे अधिक आयु के जो है भारतीय तैराक बन गए हैं। सत्येंद्र सिंह लोहिया, सत्येंद्र सिंह लोहिया मध्य प्रदेश के पैरा जो है पैरा स्विमर सत्येंद्र सिंह लोहिया आयरलैंड में जो है नॉर्थ चैनल पार करने वाले एशिया के पहले पैरा स्विमर बन गए हैं। सत्येंद्र सिंह ने 36 किलोमीटर के नॉर्थ चैनल को 14 घंटा उनचालीस मिनट में पार कर दिया है, विश्व रिकॉर्ड बनाए हैं इन्होंने। झूलन गोस्वामी दोस्तों यह जो है हमारी इंडिया टीम के महिला क्रिकेट टीम के जो है फास्ट बॉलर हैं। सितंबर 2022 में भारतीय महिला क्रिकेट टीम के दिग्गज तेज गेंदबाज झूलन गोस्वामी है, झूलन गोस्वामी कैरियर के आखिरी अंतर्राष्ट्रीय मैच खेली हैं। इंग्लैंड के खिलाड़ियों के झूलन गोस्वामी ने झूलन गोस्वामी को गॉड ऑफ ऑनर दिया, गार्ड ऑफ ऑनर दिया। झूलन गोस्वामी अपने अंतर्राष्ट्रीय कैरियर की शुरुआत 2002 में की थी और दो सौ तिरपन, दो सौ तिरपन जो है अभी तक विकेट ले चुकी हैं। नेक्स्ट है समांथा जो है क्रिस्टोफोरेटी, इटली के जो है समांथा क्रिस्टोफोरेटी जो है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के कमान संभालने वाली पहली यूरोपियन महिला बन गई है। कमान संभालने के बाद इटली की समांथा जो है I S S S की जो है पांचवी यूरोपियन कमांडर एंड पहली अमेरिकी गैर अमेरिकी महिला बनी है। आकाश अंबानी क्यों चर्चे में है दोस्तों? तो रिलायंस जियो के जो है चेयरमैन आकाश अंबानी टाइम पत्रिका में जो है टाइम हंड्रेड नेक्स्ट की सूची में शामिल किया। वह सूची वह सूची में शामिल एकमात्र भारतीय हैं, लीडर्स कैटेगरी में चुने गए हैं। सूची सोशल मीडिया और मंच जो है ऑन लिफैंस की भारतीय मूल की जो है मुख्य कार्य कार्यपालक अधिकारी जो है अमरपाली गन को भी स्थान दिया गया है। आकाश अंबानी जो है टाइम्स हंड्रेड नेक्स्ट लिस्ट में शुमार होने वाले अकेले भारतीय हैं। मात्र 22 वर्ष की उम्र में आकाश अंबानी ने जियो के बोर्ड के जगह पे मिली गई, जियो के जो है बोर्ड में जगह मिल गई थी और इसी वर्ष जो है जून में उन्हें भारत की सबसे बड़ी दूरसंचार कंपनी जियो का कमान सौंप दी गई। पंकज त्रिपाठी, एक्टर पंकज त्रिपाठी चुनाव आयोग के जो है अपना नेशनल आइकन बनाए गए। मतदान प्रतिशत बढ़ाने के लिए शत प्रतिशत जो है मतदान का प्रचार करने के लिए चुनाव आयोग प्रसिद्ध हस्तियों के नेशनल आइकन और ब्रांड एम्बेसडर बनाता रहता है। इन छह राज्यों के जो है सात विधानसभा की सीटों के तीन नवंबर को मतदान, छः नवंबर तक को मत मतगणना है। अस्मिता जो है दोरजी, अस्मिता दोरजी क्या झारखंड की अस्मिता। नेक्स्ट है अस्मिता दोरजी, यह झारखंड की जो है अस्मिता दोरजी बिना ऑक्सीजन सप्लीमेंट के जो है नेपाल में स्थित विश्व के जो है आठवें सबसे ऊंचे पर्वत जो है मनालू को फतह किया है। नेपाल सरकार द्वारा जो है मनालू समिट का आयोजन किया गया था, जिसमें अस्मिता दोरजी ने बिना ऑक्सीजन सप्लीमेंट के जो है इक्यासी सौ तिहत्तर मीटर तिरसठ मीटर के ऊंचे पर्वत जो है मनालू को फतह किया है। अस्मिता दोरजी ने लगभग 26 दिन की कठिन चढ़ाई को जो है बिना ऑक्सीजन के इस समिति जो है इस समिट को पूरा किया है। अस्मिता दोरजी झारखंड के जमशेदपुर के जो है सोनारी कदमा लिंक रोड की जो रहने वाली है और वर्तमान में टाटा स्टील जो है एडवेंचर फाउंडेशन की सीनियर इंफ्रास्ट्रक्चर जो है इंस्ट्रक्टर के पद पर कार्यरत है। नेक्स्ट है विनीत शर्मा। विनीत शर्मा क्या है? मध्य प्रदेश के जो है विनीत शर्मा ने भारत की सबसे बड़ी पुरुष प्रतियोगिता मिस्टर इंडिया की खिताब जीती है। रूबरू मिस्टर इंडिया 2022 विजेता विनीता शर्मा मिस्टर इंडिया संगठन के ब्रांड एम्बेसडर भी हैं। भारत में सबसे बड़ी पुरुष प्रतियोगिता आयोजित करने वाली कंपनी रूबरू मिस्टर इंडिया अठारहवें संस्करण में जो जिन लोगों को फाइनलिस्ट के तौर पर सेलेक्ट सेलेक्ट किया था, उनमें विनीत शर्मा जो हैं मध्य प्रदेश के अकेले व्यक्ति थे। छह अलग अलग राउंड में व्यक्तिगत व्यक्तित्व, आत्मविश्वास, कम्युनिकेशन स्किल और अपनी आकर्षण छवि को दम पर विनीत मिस्टर इंडिया के फाइनलिस्ट में बने थे। विनीत शर्मा वर्तमान में इंदौर में खुद की एक कंपनी जो है Trimbakeshwar construction and engineer design चलाते हैं। अरुणा मिल्लर।
भारतीय अमेरिकी नागरिक जो है अरुणा मिलर मैरीलैंड के लेफ्टिनेंट गवर्नर पद के रूप में विजित घोषित हुई। अरुणा मिलर इस पद पर चुनी जाने वाली पहली भारतीय अमेरिकी राजनेता और प्रथम दक्षिणी एशियाई महिला भी बन गई हैं। सुश्री मिलर इंडियन अमेरिकन इम्पैक्ट जो है, इम्पैक्ट की पूर्वी कार्यकारी निदेशक है। सरकार के प्रत्येक स्तर पर भारतीय अमेरिकी प्रतिनिधित्व का समर्थन करने के लिए संगठन ने उनका समर्थन किया है। राजीव कुमार, नेपाल के चुनाव आयोग ने जो है आगामी प्रतिनिधित्व सभा और प्रांतीय विधानसभा चुनाव के लिए भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार को अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में आमंत्रित किया है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त जो है अठारह से 22 नवंबर को तक नेपाल में आमंत्रित निर्वाचन जो है अधिकारियों के प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व किया है। नेपाल में प्रतिनिधि सभा के 275 सदस्य और सात प्रांतीय विधानसभाओं में जो है 550 सीटें के लिए 20 नवंबर को चुनाव हुआ है। सूर्य कुमार यादव, भारतीय बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव एक कैलेंडर वर्ष एक हज़ार टी ट्वेंटी जो है अंतर्राष्ट्रीय रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं। वर्ष जो है, इस वर्ष जो है छः नवंबर 2022 तक 28 पारियों में सूर्य कुमार चौवालीस दशमलव छः ज़ीरो के औसत से एक हज़ार छब्बीस रन बनाए हैं कुल। 2022 में 117 के जो है सर्वश्रेष्ठ स्क्वायर के साथ बल्ले के दो शतक और नौ अर्धशतक लगे। कैलेंडर में जो है एक हज़ार रन बनाने वाले टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय इतिहास के केवल दूसरे खिलाड़ी हैं ये। हाल ही में टीम इंडिया के पूर्व कप्तान Virat Kohli T twenty cup इतिहास में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। विश्व के पहले जो है पैरा एस्ट्रोनॉट धावक जो है जॉन मैकफॉल तेईस नवंबर 2023 को 2022 को जो यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ने विश्व के सबसे पहले जो है पैरा एस्ट्रोनॉट के नाम घोषित किया है। वह कौन है? धावक जो है मैकफॉल। 2008 में बीजिंग पैरा ओलंपिक खेलों का कांस्य पदक जीता था 2008 में। लोकप्रिय नेता जो है कौन है? नरेंद्र मोदी। अमेरिकी कंपनी जो है मॉर्निंग कंसल्ट की ओर से विश्व नेताओं के लोकप्रियता के बारे में रेटिंग जारी की गई है। भारत के प्रधानमंत्री मोदी को सतहत्तर प्रतिशत स्वीकृति के साथ विश्व के सबसे जो है अधिक लोकप्रिय नेता बने हुए हैं। मैक्सिको के राष्ट्रपति जो है एंद्रेस मैनुअल लोपेस ओब्रेदो दूसरे और तीसरे पे कौन है? ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी एल्बानीज और तीसरे स्थान पे लोकप्रिय नेता करार किए गए हैं। लोकप्रियता की रेटिंग में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन नौवें और ब्रिटेन के राष्ट्रपति जो ऋषि सुनक बाईसवें स्थान पे हैं। ऋतुराज गायकवाड़, यह जो बताए दोस्तों, ऋतुराज गायकवाड़ 28 नवंबर 2022 को लिस्ट क्रिकेट महाराष्ट्र की ओर से खेलते हुए ऋतुराज गायकवाड़ ने विजय हजारे ट्रॉफी क्वार्टर फाइनल में एक ओवर में छः सात छक्के लगाकर विश्व का कीर्तिमान बना दिए हैं। बता दें दोस्तों, यह सी एस के टीम से खेलते हैं आईपीएल में। ऋतुराज गायकवाड़ ओपनिंग करने आते हैं।
S T E M STEAM क्या है दोस्तों? प्रत्येक वर्ष जो है विज्ञान और प्रौद्योगिकी ऑस्ट्रेलिया जो इस क्षेत्र में देश के शीर्ष निकाय हैं, एक लाख पाँच हज़ार से अधिक वैज्ञानिक व प्रौद्योगिकी का प्रतिनिधित्व करता है। नेक्स्ट है मनीषा रामदास। मनीषा रामदास भारत की जो है तमिलनाडु निवासी मनीषा रामदास सत्रह वर्षीय, जो पाँच दिसंबर 2022 को बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन द्वारा जो है महिला para badminton player of the year 2022 के लिए नामित की गई हैं। मनीषा ने पैरा बैडमिंटन विश्व चैंपियनशिप 2022 के महिला एकल यू एस यू जो है एकल एस यू फाइव में विश्व चैंपियन का ताज जीता है। Time person of the year 2022 Ukraine के राष्ट्रपति Vladimir Zelensky, spirit of Ukraine Time magazine ने जो है person person of the year 2022 चुना है किसको? व्लादिमीर जेलेंस्की को, जो यूक्रेन के वर्तमान में राष्ट्रपति हैं। टाइम मैगजीन ने ताज़ा अंक में जो है जेलेंस्की को कवर पेज पर जगह दी है। रूस यूक्रेन के बीच जेलेंस्की पिछले दस महीने से मजबूती के साथ अपने देश के देशवासियों के साथ खड़े हैं, इसीलिए उन्हें ये अवार्ड दिया गया है। वीबी बॉबी किन्नर, दिल्ली जो है एमसीडी सुल्तान नगरी जो है सुल्तानपुरी अवार्ड संख्या जो है बयालीस में चर्चित आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी बॉबी किन्नर ने जीत दर्ज की है। दिल्ली नगर निगम की पहली ट्रांसजेंडर सदस्य है यह। यह पहली बार जब आम आदमी पार्टी ने किसी ट्रांसजेंडर किसी जो है ट्रांसजेंडर को चुनाव में मौका दिया है। तो ऐसे करके हम लोग चर्चित व्यक्ति पढ़ लिए, फिर हम लोग नेक्स्ट कोई लेकर आएंगे जिसमें निधन या राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय टॉपिक ऐसा रहे। धन्यवाद।